हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Industrial Relations के बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉडल के बारे में, जिसे दिया था प्रोफेसर John T. डनलॉप ने 1958 में। उनकी एक बुक आई थी Industrial Relations Systems, जिसमें उन्होंने ये मॉडल पब्लिश किया था। देखिए, मॉडल Industrial Relations को समझने के साथ-साथ ही एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि this is one of the most important models of Industrial Relations. तो समझने की कोशिश करेंगे इस मॉडल को बहुत ही आसान सी भाषा में। देखिए, हमने Industrial Relations पे पिछले वीडियो में बात की थी कि Industrial Relations जो होती है वो रिलेशंस है किन किन के बीच में, एम्प्लॉयर्स, एम्प्लॉई और गवर्नमेंट एजेंसीज के बीच में। अब इस रिलेशंस को अगर गवर्न करना है तो कुछ रूल्स और रेगुलेशंस चाहिए। उन रूल्स एंड रेगुलेशंस को डनलोप ने नाम दिया वेब ऑफ रूल्स, और वो कहते हैं कि जो ये वेब ऑफ रूल्स है, they are the functions of actors, technologies, methods, power and ideology. ये पांच टर्म उन्होंने दिए। इस, इन पांचों टर्म्स को बहुत ही आ-, आसानी से समझेंगे, लेकिन यहाँ उन्होंने बोला कि ये जो रूल्स है ये पांच चीज़ों से इन्फ्लुएंस होते हैं, है ना। ये फंक्शन है पांच चीज़ों के, और ये पांचों चीज़ों के बारे में हम समझेंगे। अब डनलोप्स मॉडल को सिस्टम्स थ्योरी भी कहा जाता है। अब ये क्यों कहते हैं? क्योंकि डनलोप्स ने Industrial Relations को एक सब सिस्टम माना, एक बड़ी सोसाइटी का, और इस सिस्टम के अंदर कुछ एलिमेंट्स उन्होंने समझे, जैसे कि एक्टर्स, एक्टर्स में हमारे आगे, अ, government agencies, employers and employees. Context, context में जो कंडीशंस है, working conditions, living conditions of workers और ये सारी चीज़ें। एक आइडियोलॉजी, एक विचारधारा जो कि इस Industrial Relations में जो एक्टर्स है उनको बांधे रखती है, इसीलिए इसे सिस्टम्स थ्योरी कहा गया। और देखिए, ये यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं कि डनलोप, Dunlop Systems theory के अकॉर्डिंग ये जो ग्लोबल एनवायरनमेंट है, ग्लोबल एनवायरनमेंट के अंदर हमारा नेशनल एनवायरनमेंट, नेशनल एनवायरनमेंट में हमारा सब कुछ आ जाएगा, इकोनॉमी हो गया, पॉलिटिकल कंडीशंस हो गई, इन सारी सिचुएशंस के अंदर एक इंडस्ट्री एग्जिस्ट करती है। तो इसीलिए उन्होंने इस मॉडल को सिस्टम्स मॉडल कहा, सिस्टम्स थ्योरी कहा, क्योंकि ये, ये बड़े सिस्टम का Industrial Relation एक छोटा सा सब सिस्टम है। फिर हमने बात की थी कि जो रूल्स है, जो रूल्स Industrial Relations को गवर्न करते हैं, उन वो रूल्स किन किन चीज़ों से अफेक्ट होते हैं। तो पहली चीज़ A, A stands for the actors. अब ये एक्टर्स में कौन कौन है? जो लेबरर्स वहाँ काम करते हैं या फिर जो रिप्रेजेंटेटिव्स है लेबर, लेबर यूनियंस के। दूसरा मैनेजमेंट या फिर उनके रिप्रेजेंटेटिव्स। तीसरा जो गवर्नमेंट एजेंसीज है, जैसे labour, labour and ministry of, uh, employment हो गया, या फिर कोई दूसरी गवर्नमेंट एजेंसीज या नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज जो Industrial Relations के लिए इंपॉर्टेंट है, इन तीनों को उन्होंने एक्टर्स बोला। आगे कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने तीन चीज़ों के बारे में बात की है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? It is the environment condition in which the actors interact, है ना। मीन्स जो एनवायरनमेंट है Industrial Relations का या सोसाइटी का जिसके अंदर वो Industrial Relations के जो एक्टर्स है वो इंटरेक्ट करते हैं, उसी को उन्होंने कॉन्टेक्स्ट बोला। अब कॉन्टेक्स्ट में क्या-क्या चीज़ें हैं? पहला है टेक्नोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स। टेक्नोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स में वर्क प्लेस की टेक्नोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स और वर्क कम्युनिटी की भी टेक्नोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स। देखिए, टेक्नोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब है कि वर्क प्लेस कैसा है, वर्किंग कंडीशंस क्या है, लिविंग कंडीशंस क्या है, कैसा काम करना है, कैसा उनको घर रहने की व्यवस्था वर्कर्स को मिल रही है या नहीं। तो ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स को उन्होंने कहा ये इन्फ्लुएंस करती है एक्टर्स के इंटरेक्शन को या फिर Industrial Relations को। दूसरा जो कॉन्टेक्स्ट है वो मार्केट है, मार्केट या फिर बजटरी कंस्ट्रेंट्स। अब इसमें सारी चीज़ें आ जाएगी जो मार्केट में होती है, लाइक कंपटीशन, राइट। कंपटीशन है, अगर बहुत सारी कंपनियां एक ही प्रोडक्ट बना रही है तो बहुत सारा कंपटीशन होगा, या फिर मोनोपोली आप कह सकते हैं। मोनोपोली मीन्स कोई और दूसरी कंपनी है ही नहीं मार्केट में, लाइक बिजली कंपनी, यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस नहीं है, आपको उन्हीं कंपनी से वो चीज़ परचेज करनी होगी, उसी को मोनोपोली कहते हैं। तो मोनोपोली एग्जाम्पल के तौर पे लो तो बिजली कंपनी हो गया, पानी की कंपनी हो गया, आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस नहीं होते। तो यहाँ बात हो रही है कि जो मार्केट के कंस्ट्रेंट्स है वो भी एक, अ, इम्पैक्ट करता है Industrial Relations पे। तो मार्केट में कंपटीशन, प्राइस ऑफ प्रोडक्ट और क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट या फिर market fluctuations, inflation and all, ये सारी चीज़ें Industrial Relations को इफेक्ट करती है। तीसरी चीज़ जो उन्होंने बोली उस, उसके बारे में बात बताया कि पावर स्ट्रक्चर। अब पावर स्ट्रक्चर इंडस्ट्री के अंदर भी होगा, ट्रेड यूनियंस का या फिर जो मैनेजमेंट है उनका एक स्ट्रक्चर होगा, पावर स्ट्रक्चर, और इंडस्ट्री के बाहर भी होगा जो कि लार्जर सोसाइटी में होगा। अब ये दोनों ही Industrial Relations को अफेक्ट करते हैं, क्योंकि हमने देखा था कि एक्टर्स में एक पार्ट गवर्नमेंट एजेंसीज का भी था। अब जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन उस लार्जर सोसाइटी में होगा उसका कहीं ना कहीं इम्पैक्ट उस गवर्नमेंट एजेंसी पे होगा और वह, और फिर इनडायरेक्टली उसका इम्पैक्ट Industrial Relations पे भी होगा। तो जो पावर स्ट्रक्चर, जैसे एग्जांपल के तौर पे लेते हैं कि गवर्नमेंट जो है, इंडियन गवर्नमेंट जो भी बनती है, तो उसका इफेक्ट लेबर मिनिस्ट्री पे भी होगा। लेबर मिनिस्ट्री कहीं ना कहीं इंडस-, Industrial Relations का एक एक्टर है, तो वहाँ Industrial Relations को वो पावर स्ट्रक्चर जो सोसाइटी में है वो इम्पैक्ट करेगा। फिर पांचवी चीज़ जो उन्होंने बताई आइडियोलॉजी, जिसे हम विचारधारा कह सकते हैं। तो ये क्या है, एक सेट ऑफ बिलीफ्स है commonly held by the actors जो उनको बांधे रखती है उस इंडस्ट्रियल सिस्टम में। इसे एक एग्जांपल से समझते हैं, जैसे कि सारे एक्टर्स है, जो गवर्नमेंट एजेंसीज है, एम्प्लॉयर्स है और जो वर्कर्स है, सभी का एक ही सोच है, सभी का एक ही गोल है कि प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना है और एफिशिएंसी बढ़ाना है या फिर क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट बनाना है। तो ये सारी जो, जो ये एक ही गोल है, ये सारे एक्टर्स को बांधे रखती है। दूसरा एग्जाम्पल है कि एक सभी जितने भी एक्टर्स होंगे, एम्प्लॉयर्स होंगे, जो वर्कर्स होंगे, उनके बीच में एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग होगी एक दूसरे के रोल्स को लेकर।
तो ये जो आइडियोलॉजी है, जो विचारधारा है, ये उन उन सारे एक्टर्स को बांधे रखती है एक Industrial Relations में इफेक्टिव बनाने के लिए। अब ये सारी चीज़ें जो पांच हमने एनवायरनमेंट, जो हमने कॉन्टेक्स्ट, मार्केट, टेक्नोलॉजी और ये सारी चीज़ें पढ़ी, ये किसको इफेक्ट करता है? हमने शुरू में देखा था कि Industrial Relations को गवर्न कर, गवर्न करने के लिए रूल्स की ज़रूरत होती है, और ये रूल्स अब ये सारे जो कॉन्टेक्स्ट है इन कॉन्टेक्स्ट से अफेक्ट होके जो रूल्स बनाए जाते हैं। तो डनलोप्स ने कहा कि ये रूल्स, वेब ऑफ रूल्स जो हैं एनवायरनमेंट और गिवन कॉन्टेक्स्ट में बनते हैं, और इन रूल्स को उन्होंने दो पार्ट, दो, दो चीज़ों में डिवाइड किया। अब ये रूल्स वर्क प्लेस के लिए भी होंगे और वर्क कम्युनिटी के लिए भी होंगे, मीन्स जो वर्कर्स के लिए भी होंगे, उस इंडस्ट्री के लिए भी होंगे और उसके बाहर भी होंगे। देखिए वर्क प्लेस में तो कुछ रूल्स होंगे, डिसिप्लिन्स होगा, लेबर लॉस होंगे, है ना, टाइमिंग होगा, वेजेस सैलरी का कुछ स्ट्रक्चर होगा, ये सारे रूल्स वर्क प्लेस के लिए हुए। अब जो वर्क प्लेस के बाहर जो कम्युनिटी, जो वर्किंग कम्युनिटी के लिए जो रूल्स है, तो उसमें हो गया इंश्योरेंस हो गया, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ कवर हो गया, या, अ, रहने की व्यवस्था हो गई। तो ये सारे रूल्स गवर्नमेंट जो, जो इंडस्ट्री देती है वो कम्युनिटी को भी देती है। अब उन्होंने इन रूल्स को दो पार्ट में डिवाइड किया, एक सब्सटेंटिव और एक प्रोसीजरल रूल्स। देखिए सब्सटेंटिव रूल्स में जो है, सब्सटेंटिव रूल्स में आपके आ जाएंगे जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूल्स है, जैसे compensation, discipline, duties and rights of workers. अब ये सारे जो different types of rules industrial relations को गवर्न करने के बन-, करने के लिए बनाए जाते हैं वो सब्सटेंटिव रूल्स के अंडर आते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, जो लेबर लॉज गवर्नमेंट, अ, डिसाइड करती है, जो wages act, compensation act, gratuity act, ये सारे जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्सटेंसेस है, सब्सटेंसेस है, उनको उन्होंने नाम दिया सब्सटेंटिव रूल्स। दूसरा हुआ प्रोसीजरल रूल्स। अब ये सारे रूल्स और रेगुलेशंस जो बनाए हैं, इनको जो, इनकी जो प्रोसेस है, देखिए नाम से ही समझ सकते हैं प्रोसीजरल रूल्स। अब उन रूल्स को बनाने की जो प्रोसेस है उसे उन्होंने नाम दिया प्रोसीजरल रूल्स। अब एग्जाम्पल के तौर पे अगर देखें तो ये रूल्स कैसे बनाए जाते हैं, तो गवर्नमेंट या फिर इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट एक कमेटी, कमीशन सेटअप करता है, फिर वो कमीशंस की जो, अ, रिकमेंडेशंस होती है उसके ऊपर वो फिर उसके ऊपर वो एक्ट करता है और वो रूल्स और रेगुलेशंस बनाए जाते हैं। या फिर कई बार ऐसा होता है कि डायरेक्ट जो है सजेशंस मांगे जाते हैं जो एक्टर्स हैं उनसे, और उन एक्ट, उन सजेशंस के ऊपर फिर रूल्स बनाए जाते हैं। तो मेन जो इन सारी चीज़ों, ये जो Industrial Relations गवर्न करने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो उस पर उन्होंने बोला कि ये रूल सबसे इंपॉर्टेंट है और ये रूल्स को क्या-क्या इफेक्ट करता है उसी पे ये थ्योरी है। तो मुझे तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपने डनलॉप्स मॉडल को समझा होगा। अगर और कोई भी आपको सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और please subscribe this channel if you want more such type of videos. Thanks for watching.